दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग कुछ महत्वपूर्ण सवाल देखने वाले हैं जो आपके आने वाले ITBP के एग्जाम के लिए बहुत महत्वपूर्ण होने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले। कौन सी गैस गोबर गैस कहलाती है? A methane, B ethane, C propane, D carbon dioxide. सही आंसर मीथेन हो जाएगा। अगला सवाल, हैदराबाद और सिकंदराबाद के बीच कौन सी झील है? ए सरदार सरोवर झील, बी चिल्का झील, सी इंदिरा सागर झील, डी हुसैन सागर झील। सही आंसर हुसैन सागर झील हो जाएगा। अगला सवाल, शरीर के संतुलन के लिए मस्तिष्क का कौन सा भाग उत्तरदायी होता है? A cerebrum, B medulla, C pons, D इनमें से कोई नहीं। सही आंसर सेरिब्रम हो जाएगा। अगला सवाल, बुद्ध ने निर्वाण प्राप्ति को सरल बनाने के लिए कितने शोलों पर बल दिया? ए शून्य एक, बी शून्य दो, सी शून्य तीन, डी दस। सही आंसर दस हो जाएगा। अगला सवाल, सविता अंबेडकर का मूल क्या है? A Sharda Kabir, B Anupam Sen, C Kajal Aggarwal, D इनमें से कोई नहीं। सही आंसर शारदा कबीर हो जाएगा। अगला सवाल, भारत में दूसरा सबसे बड़ा कृषि आधारित उद्योग कौन सा है? ए वस्त्र उद्योग, बी मसाला उद्योग, सी प्लास्टिक उद्योग, डी चीनी उद्योग। सही आंसर चीनी उद्योग हो जाएगा। अगला सवाल, वह कौन सा खेल है जिसमें प्रथम न आने पर भी खिलाड़ी सर्वप्रथम हो सकता है? A cricket, B polo, C hockey, D decathlon. सही आंसर डिकेथनॉल हो जाएगा। अगला सवाल, संविधान के किस अनुच्छेद में संशोधन करके अनुसूचित जाति तथा अनुसूचित जनजाति आयोग की स्थापना की गई? ए अनुच्छेद 112, बी अनुच्छेद 122, सी अनुच्छेद एक सौ तिरपन, डी अनुच्छेद 338। सही आंसर अनुच्छेद 338 हो जाएगा। विम कडफिस ने किन धातुओं के सिक्के चलवाए? ए लोहे के, बी पीतल के, सी सीसे के, डी सोने के। सही आंसर सोने के सिक्के हो जाएगा। अगला सवाल, राष्ट्रमंडल की स्थापना किस वर्ष की गई? ए 1931 में, बी 1930 में, सी दशमलव एक नौ तीन पाँच में, डी 1940 में। सही आंसर 1931 में हो जाएगा। अगला सवाल, किस ग्रंथ से यह ज्ञात होता है कि पुष्यमित्र शुंग ने दो अश्वमेध यज्ञ किया था? A Mahabharat, B Yajurveda, C Mahabhashya, D इनमें से कोई नहीं। सही आंसर महाभाष्य हो जाएगा। अगला सवाल, सुंदरी नामक वृक्ष किस प्रकार के वन में पाए जाते हैं? ए ज्वारीय वन में, बी शीतकालीन वन में, सी उष्ण वन में, डी सदाबहार वन में। सही आंसर ज्वारीय वन हो जाएगा।
अगला सवाल, कम्युनिस्ट इंटरनेशनल का सदस्य बनने वाला पहला भारतीय कौन था? A M N Roy, B S K Verma, C T N Roy, D इनमें से कोई नहीं। सही आंसर एम एन राय हो जाएगा। अगला सवाल, कौन संगमकालीन व्याकरण रचना सर्वाधिक महत्वपूर्ण मानी जाती है? A Tolkappiyam, B Mundakopanishad, C Rachna Manjari, D इनमें से कोई नहीं। सही आंसर तोलकाप्पियम हो जाएगा। अगला सवाल, ईसाई धर्म और यहूदी धर्म का उदय किस देश में हुआ? ए जर्मनी में, बी जापान में, सी ऑस्ट्रेलिया में, डी फिलिस्तीन में। सही आंसर फिलिस्तीन में हो जाएगा। अगला सवाल, कोझिकोड बंदरगाह किस राज्य में स्थित है? ए बिहार में, बी केरल में, सी कर्नाटक में, डी महाराष्ट्र में। सही आंसर केरल में हो जाएगा। अगला सवाल, कौन सा पोषक त्वचा के नीचे जाकर शरीर के ताप को बाहर निकालने से रोकता है? दोस्तों इसका आंसर आप लोगों को कमेंट में देना है।